देश की अलगलग मंडियों में प्यास की कीमत में उतार चड़ाव होता रहता है जुसके चलते खुदरा प्यास की कीमते भी प्रभावित होती हैं। प्यास की खेती में मुनाफ़े को देखते हुए अप किसान पारम पर एक फसलों की खेती कम करते हुए नगदी फसलों की खेती करते नजर आ रहे हैं। लेकिन मध्यप्रदेश के किसानों को कुछ दिनों से काफी घाटा हो रहा है। आपको बता देगी मध्यप्रदीश के बड़नगर मंडी में प्यास का भाव 800 रुपे प्रतिकविंटल दर्श क्या गया है ऐसे में जान लेते हैं कि अभी बाजार में प्यास का भाव क्या है सबसे पहले हम बात करेंगे मध्यप्रदीश की जहां प्यास के घड़ते दाम नजरा रहे हैं मध्यप्रदीश की बढ़नगर मंडी में प्यास का गिरता भाव देखने को मिल रहा है बढ़नगर मंडी में प्यास का भाव 800 रुपे प्रतिक वुंटल है वहीं इन दौर में 595 और रतलाम में 651 रुपे प्रतिक वुंटल दर्श किया गया अब बात बिहार की करेंगे बिहार की कुछ मंडियों में मध्यप्रदीश के मुकाबले प्यास का जादा भाव देखने को मिला है जानि बिहार के बाराहाट में प्यास का दाम बारहाट मंडी में प्यास की कीमत 5000 रुपे प्रतिक वुंटल है दानापूर और शिवहर मंडी में प्यास की कीमत 5000 रुपे प्रतिक वुंटल दर्श की गई आखिर में बात कर लेते ही हर्याना की यहां भी प्यास का भाव अभी सामान्य चल रहा है हर्याना में प्यास के भाव में कमी देखने को मिल रही है हर्याना की गनोर मंडी में कीमत 4500 रुपे प्रतिक विंटल दर्च की गई घरोंदा में 4200 और वहीं जगाधरी में 4100 रुपे प्रतिक विंटल प्यास कदाम दर्च क्या गया आस प्यास के भाव में गिरावट देखने को मिल रही है जिससे किसान काफी परिशान है ऐसे में उन्हें उचित दाम नहीं मिल पा रहा है किसान तक किसान तक खाना है तो उगाना है अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो इसे लाइक जरूर करें अगर चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर ले और नोटिफिकेशन पाने के ले बैल आइकन भी दबा दे